नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने सक्सेस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज है क्लास नंबर सेवन। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी और कॉलेज के छात्र हैं जिनकी परीक्षा 2021 और 22 के सेशन में होने वाली है, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से समझिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कौन से क्वेश्चन और कौन से छात्र के लिए इंपॉर्टेंट उसकी बात करते हैं। ये इस चैनल के माध्यम से लगभग सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों की जो तैयारी है वो हम आप कराएंगे और आप सभी को मालूम है, इसके लिए मैंने पहले आप लोगों के अनाउंसमेंट कर दी। जो भी टॉप लेवल के क्वेश्चन होंगे वो हम आपको बताएंगे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे, ठीक है। और मैं ऐसे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करूंगा जो कि कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं और रिपीट भी हुए हैं पिछले कई एग्जामों में। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। देखो, हम सभी यूनिवर्सिटी और सभी के जितने भी क्लास के छात्र हैं, B A, B S C, B com, first year, second year, third year, सभी की क्लासेज की जो मॉडल क्वेश्चन पेपर है वो हम आपको प्रोवाइड करेंगे। बस थोड़ा आपको वेट करना होगा, डे बाय डे बाई हम आप तक प्रोवाइड करते रहेंगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे वे के जो छात्र हैं उनका जो हिस्ट्री पेपर होता है यानी कि इतिहास, उससे संबंधित क्वेश्चन के बारे में हम बात करेंगे, क्वेश्चन बताएंगे और उसका आंसर भी हम आपको बताएंगे। तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और ये बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं, तो ध्यान से समझिएगा। एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर आप ध्यान से सारे क्वेश्चन सुनेंगे या फिर आप लोग देखेंगे समझेंगे तो I hope आपको इस वीडियो से दो तीन नंबर तो क्लियर ही हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में और ध्यान से समझते हैं। पूरा वीडियो जरूर देखिएगा अगर आपको पूरी जानकारी और सारे क्वेश्चन का आंसर चाहिए तब, ठीक है। पहला क्वेश्चन है जो कि हिस्ट, देखो हम आपको साफ सुथरी बात ये बता दें कि ये जो वीडियो है वो बीए के उन छात्रों के लिए है जिनका सब्जेक्ट हिस्ट्री है, ठीक है। वो चाहे फर्स्ट हो चाहे सेकेंड हो, दोनों फर्स्ट सेकेंड का मतलब आप सबको मालूम हिस्ट्री के दो पेपर होते हैं, फर्स्ट और सेकेंड, ठीक है। तो ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। और पहला क्वेश्चन है इसमें कि इस्लाम धर्म का संस्थापक कौन था। ऑप्शन मिल जाएंगे महमूद, सॉरी मोहम्मद उमर, और बी नंबर है अब्बासी खलीफा, सी नंबर है उमय्यद खलीफा और डी नंबर हजरत मोहम्मद, ठीक है। तो दोस्तों टाइप करने में या फिर बोलने में तो कुछ वर्ड मिस हो सकते हैं गलती से, उसके लिए इग्नोर कर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो इस्लाम धर्म का संस्थापक कौन था, ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं। इसमें जो राइट आंसर होगा वो आप लोगों को बताना होगा आपके एग्जाम में जब क्वेश्चन पूछे जाएंगे ओएमआर सीट पे। फिलहाल इस सीरीज में जो भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताऊंगा टॉप लेवल के, उसके आंसर भी करूंगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इस्लाम धर्म का संस्थापक हजरत मोहम्मद थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, डी नंबर, हजरत मोहम्मद।
टिक करिए आप किस पे, मोहम्मद पे, ठीक है, हजरत मोहम्मद पे। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। लिखा है कि भारत में मार्क्सवादी विचारधारा का अग्रदूत किसे माना जाता है? Athar Ali, B number Marx, C number D D Kosambi और डी नंबर है आर ए शर्मा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, D D Kosambi, ठीक है। बी नंबर पे हम क्लिक करेंगे, सॉरी सी नंबर पे, राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि साम्राज्यवादी इतिहास लेखन की आधारशिला रखी गई जेम्स मिल के द्वारा, लॉर्ड मैकाले के द्वारा, मैक्स मूल के द्वारा, जेम्स प्रिंसेज के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा साम्राज्यवादी इतिहास लेखन की आधारशिल्पा रखी गई थी, ठीक है, आधारशिला रखी गई थी, वो रखी गई थी जेम्स मिल के द्वारा। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोग टिक कर लीजिए ऑप्शन नंबर ए। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित इतिहासकारों में से कौन मार्क्सवादी इतिहासकारी नहीं है? ऑप्शन मिल जाएंगे रोमिला थापर और B number H C Roy Chowdhury, C number Bipin Chandra और डी नंबर डी डी कोसंबी। तो इनमें आप लोगों का आंसर करना है कि इतिहासकारों में, इन इतिहासकारों में मार्क्सवादी इतिहासकार कौन नहीं है। राइट आंसर इस क्वेश्चन का जो हो जाएगा वो हो जाएगा एच सी राय, यानी कि H C Roy Chowdhury, B number right answer करेंगे। ओके, ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि भारतीय मार्क्सवादी विचारधारा के अनुसार भारत में मध्यकाल वर्ग, सॉरी फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं। भारतीय मार्क्सवादी धारा के अनुसार भारत में मध्यकाल वर्ग शुरुआत को माना जा सकता है तुर्कों के आगमन से, अरबों के आक्रमण से, राजपूतों के पतन के बाद, गुप्तों के पतन के बाद। तो क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूज क्रिएट करने वाले होंगे, तो आप लोग समझ लीजिएगा पहले क्वेश्चन। क्वेश्चन का कहने का मतलब ये है कि भारतीय मार्क्सवादी विचारधारा के अनुसार, ठीक है, के अनुसार भारत में मध्यकाल वर्ग की जो शुरुआत हुई, ठीक है, वो किसके द्वारा मानी जाती है, ठीक है। तो ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं कि किनके बाद या किनसे पहले। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा गुप्तों के पतन के बाद। क्वेश्चन का राइट आंसर करेंगे हम डी नंबर सही, ठीक है। बढ़ेंगे अब हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मध्यकालीन भारतीय में आर्थिक एवं सामाजिक इतिहास का अध्ययन किन विद्वानों द्वारा आरंभ किया गया या फिर की गई। ऑप्शन मिल जाएगा A Athar Ali, B number है के एम अशरफ और सी नंबर है मोरलैंड और डी नंबर है ए व बी दोनों। <clears throat> तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों, यानी कि अतहर अली और के एम अशरफ के दोनों के द्वारा आरंभ की गई थी, ठीक है, अध्ययन के विद्वानों द्वारा आरंभ की गई थी। राइट आंसर इस क्वेश्चन का हम कर देंगे ऑप्शन नंबर डी। तो ध्यान रखिएगा ये दोनों ऑप्शन, ओके राइट, यही दोनों हैं, ये दोनों हैं तो इसलिए इस पर क्लिक करेंगे हम। अगला क्वेश्चन है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने किस स्थान से शासन का संचालन किया? नंबर एक आगरा से, लाहौर, दिल्ली, कन्नौज। तो जो कुतुबुद्दीन ऐबक ने शासन का संचालन किया था, देखिए ध्यान समझिएगा, कुतुबुद्दीन ने जो सबसे पहले किस स्थान से अपना संचालन किया था शासन का, तो ऑप्शन मिल ही गए हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा बी नंबर, लाहौर से संचालन किया था। बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि निम्नलिखित में से किसने सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया? जो आज के डेट में जैसे आप पोस्ट कहते हैं कि पोस्ट के जरिए मैंने मंगाया है या कोरियर कराया है डाक, ठीक है, तो इसमें ऑप्शन वही कह रहा है कि किसने सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया था। नंबर एक फिरोज शाह ने, बर्नी ने, इब्न इब्न बतूता ने और ऑप्शन डी है अमीर खुसरो ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फिरोज शाह, यानी कि option number A. Right answer पे हम क्लिक करेंगे ए नंबर पे, फिरोज शाह ने। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पृथ्वी चौहान यानी कि पृथ्वीराज चौहान तृतीय को किस तुर्की आक्रमणकारी से तराइन के तराइन के प्रसिद्ध द्वितीय युद्ध में पराजय का सामना करना पड़ा? यानी कि पृथ्वीराज चौहान के द्वारा तृतीय को, ठीक है, पृथ्वीराज चौहान तृतीय को किस तुर्की आक्रमण आक्रमणकारी से तराइन के प्रसिद्ध द्वितीय युद्ध में पराजय का सामना करना पड़ा, यानी कि पराजय हुई थी, ठीक ठीक है, सामना करना पड़ा। तो ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं मोहम्मद गोरी, इल्तुतमिश, बख्तियार खिलजी और डी नंबर महमूद गजनवी। इस क्वेश्चन का तो राइट आंसर कर देंगे हम, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ध्यान दीजिएगा आप लोग। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। फिलहाल जो मेरे अकॉर्डिंग है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, option number A Mohammad Ghori. Tick करेंगे मोहम्मद गौरी पे। अगला क्वेश्चन है कि उस मुस्लिम विजेता का क्या नाम, उस मुस्लिम विजेता का नाम बतलाइए जिसने अपने सिक्कों पर हिंदू देवी की आकृति अंकित कर रखी थी। बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है। ऑप्शन एक है मोहम्मद गौरी, गजनवी, कुतुबुद्दीन ऐबक, बाबर। तो जो दस नंबर क्वेश्चन है उस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मोहम्मद, ठीक है, गौरी, ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि तुर्की के आगमन के साथ भारत में किस भाषा का आरंभ हुआ, यानी कि जब तुर्की लोग भारत में आए थे तब किस भाषा का आरंभ हुआ था उनके समय में, ठीक है, हिंदुस्तानी, फारसी, उर्दू और अरबी। तो ऑप्शन जो है ग्यारह नंबर यानी क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अरबी का। ध्यान रखिएगा ये भी टॉप लेवल क्वेश्चन में आता है, अरबी का, अरबी भाषा का प्रारंभ हुआ था या फिर आगमन हुआ था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा कि महमूद गजनवी के दरबार का प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। मोहम्मद गजनवी के दरबार का प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? चंद्र बरदाई, फिरदौसी, उनबी, हसन निजामी। तो बारह नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी नंबर उनबी, ठीक है, सी नंबर उनबी।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि मोहम्मद गौरी किस दा, मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त किया था? ठीक है, तो इसमें ऑप्शन मिल जाएंगे इल्तुतमिश, जल्दूज, जल्दूज और सी नंबर कुतुबुद्दीन ऐबक और डी नंबर बख्तियार खिलजी। तो मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त की थी? उनका जो नाम है वो है बख्तियार, ठीक है, बख्तियार खिलजी। राइट आंसर पे हम क्लिक करेंगे, कौन सा? D number. Okay, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा या फिर निम्न में से कौन चंदेल शासक था जो मोहम्मद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था? कौन चंदेल था इसमें से जो मोहम्मद गजनवी से पराजित नहीं होता? डंग चंदेल, धंग चंदेल, विद्याधर चंदेल, जयशक्ति चंदेल। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा वो हो जाएगा चौदह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, विद्याधर चंदेल। टिक करेंगे हम चौदह नंबर ऑप्शन पे क्लिक, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। लिखा है कि लाहौर के गजनवी वंश का अंतिम शासक कौन था? लाहौर के गजनवी वंश का अंतिम शासक कौन था? खुसरो मलिक, अली किरमज और मसूद सबुकतगीन, ठीक है, सुबुकुत सुबुकुतगीन, ठीक है। राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा पंद्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा खुसरो मलिक, ध्यान रखिएगा खुसरो मलिक। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा कि किस राज्य पर मोहम्मद गजनवी ने दो बार आक्रमण किया? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, रट लीजिए, ध्यान में रख लीजिए और नोट डाउन भी कर लीजिए। ऑप्शन एक है गुजरात, बुंदेलखंड, लाहौर, मुल्तान, ठीक है। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लाहौर पर दो बार आक्रमण किया था इन्होंने। अगला क्वेश्चन है कि भारत में अरबों का दूसरा आक्रमण किस वर्ष हुआ? भारत में अरबों का दूसरा आक्रमण किस वर्ष हुआ? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे 643 से 44 ईस्वी के बीच, 643 से 44 के ईस्वी के बीच, दोनों सेम है, फिलहाल टाइप करने में मिस्टेक हुआ है। अगला है कि 743 से 48 के बीच, 650 से उनचास के बीच, ठीक है। तो क्वेश्चन में कुछ हमें लग रहा है कि मिसटाइप हुआ तो उसके लिए मैं सॉरी चाहता हूँ, लेकिन इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, उसे आप लोग रट लीजिएगा और ध्यान में रखिएगा। तो भारत में अरबों का दूसरा जो आक्रमण हुआ था वो हुआ था, ठीक है, छः सौ तैंतालीस से चौवालीस ईस्वी में, यानी कि इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दो, यानी कि टाइप करने में थोड़ा मिस्टेक हो गया है, लेकिन आप लोग के उसमें आएगा तो एक ही आएगा, तो आप लोग ध्यान में रखिएगा छः सौ तैंतालीस से चौवालीस में आक्रमण हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि महमूद गजनवी के द्वारा पराजित शासक जयपाल जयपाल किस वंश का था? परमवार वंश का, प्रतिहार वंश का, हिंदू शासी शाही वंश का, हिंदू शाही वंश का, डी नंबर चंदेल वंश का। तो राइट आंसर क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का हो जाएगा, वो हो जाएगा हिंदू शाही वंश का, हिंदू शाही वंश का। राइट आंसर सी नंबर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यानी कि 19 नंबर क्वेश्चन है कि तराइन का दूसरा युद्ध किस वर्ष हुआ था। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है ये, आपके एग्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा, 98% मेरी गारंटी है। चाहे वो प्रथम से आए, चाहे द्वितीय से आए, चाहे तृतीय से आए, इनमें से कोई ना कोई पूछा जाएगा। हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट में गारंटी के साथ कह सकता हूँ। तराइन का दूसरा युद्ध किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन मिल जाएंगे ग्यारह सौ बानबे में, ग्यारह सौ चौरानबे में, बारह सौ में, ग्यारह सौ नब्बे में। तो तराइन का जो दूसरा वर्ष, दूसरा युद्ध हुआ था वो हुआ था सन ग्यारह सौ बानबे में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पे क्लिक करेंगे, ए पे, ठीक है, ग्यारह सौ बानबे में। अगला क्वेश्चन है कि महमूद गजनवी के भारत आक्रमण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रभाव था, यानी कि मोहम्मद गजनवी के भारत पर जो आक्रमण किए थे उसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रभाव क्या था इसमें? तो ऑप्शन मिल जाएंगे इस्लाम का प्रचार, बी नंबर राजनीतिक एवं सैनिक दुर्बलता का उजागर होना, ध्वस्त मंदिर, धन की लूट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राजनीतिक एवं सैनिक दुर्बलता का उजागर होना। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा, राइट आंसर बी हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने पूरे 20 क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि हिस्ट्री यानी कि इतिहास से संबंधित हैं, जो हिस्ट्री या फिर इतिहास सब्जेक्ट लिए हैं अपने सब्जेक्ट में बीए में, उनके लिए बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन ये थे। I hope आप लोगों को समझ में आ गए होंगे और आने वाले दिनों में भी आप लोग इसे रिपीट करते रहेंगे वीडियो को और ध्यान से समझते रहेंगे, जिससे आपके एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। I hope आप लोगों का समझ में आ गया होगा। कोई क्वेश्चन है, कोई आप कुछ पूछना चाह रहे हैं तो बेशक कमेंट में सेक्शन आपके लिए आप पूछिए, उसका रिप्लाई देने की हम कोशिश करेंगे और आप लोग को हम कोशिश करेंगे डे बाय डे बाय कोई ना कोई आप लोगों को क्वेश्चन पेपर यानी कि जो भी क्वेश्चन की सीरीज है, क्लासेस चल रही हैं, ये प्रोवाइड करूं। कोई दिन मिस्टेक ना जाए, क्योंकि कभी कभार बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है तो क्लास मिस हो जाती है, तो मैं कोशिश करूँगा नहीं होंगी। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं मॉर्निंग भी क्लास स्टार्ट कर दूंगा, लेकिन आप लोग के कमेंट के ऊपर डिपेंड होता है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि नज़-, अब एग्ज़ाम नज़दीक आ गए हैं, आप लोग समझिए खुद ही। जल्द ही जब स्कीम आएगी या एग्ज़ाम की अनाउंसमेंट होगी तो हम आप लोगों को इन्फॉर्मेशन कर देंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।